नमस्कार यात्रा में आपको बहुत ही आनंद आएगा रास्ते में बहुत ही ब्यूटिफुल व्यूज आपको देखने को मिलेंगे और सबसे बड़ी बात कि इस दुरान आपको स्नौफॉल भी देखने को मिलेगा तो अगर आप लाइव स्नौफॉल को एंजॉय करना चाते हैं और अपनी यात्रा को कालका से शिमला तक हसीन बनाना चाते हैं तो आप इस मौके को कभी मत छोड़ना तो इस वीडियो में हम आपको पूरी इंफॉर्मेशन देंगे कि किस प्रकार आप अपनी इस ट्वाय ट्रेन की जर्नी को शुरू कर सकते हैं कहां से कर सकते हैं किन चीजों की आपको जरूरत पड़े की क्या आपको इंफॉर्मेशन आपको जान लेनी जरूरी है वो सभी आपको हम इंफॉर्मेशन देंगे और साथ ही आपको जो रास्ते के पूरे views हैं वो आपको दिखाएंगे और साथ ही रास्ते में जो snowfall का नजारा है वो भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा तो आप इस वीडियो को अच्छी तरह से देखें और आपको इसको enjoy करें तो अब हम पहुँच चुके हैं कालका रेल्वे स्टेशन पर तो अगर आपको कालका टु शिमला ट्वाइ ट्रेन जर्नी को एंजोई करना है तो आपको सबसे पहले कालका रेल्वे स्टेशन पहुचना होगा और यहां तक मोचने के लिए यदि आप दिल्ली से आना चाहते हैं तो दिल्ली railway station से काफी train चलती है कालका के लिए तो आप दिल्ली से आ सकते हैं श्ताबधी express जो early morning चलती है दिल्ली से और जो लगबग चार गंटे में आपको कालका पहुंचा देती है तो आप train से कालका तक पहुंच सकती है या आप देली से बाई बस या बाई टैक्सी भी आ सकते है और यदि आप बाई एर आना चाते हैं तो चंडिगड एरपोर्ट यहां का जो नियरस्ट एरपोर्ट है आप वहां तक पहुंच कर फिर टैक्सी करके यहां तक आ सकते हैं तो यहाँ पर आप आकर अपनी टिकेट विएरा कनफर्म करके आप अपनी जर्नी को शुरू कर सकते हैं लेकिन आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको अपनी ticket advance में booking करा लेनी है वरना आपको बहुत मुश्किल होगी तो जब भी आप यहाँ पर आएं तो याद रखें कि online इसकी booking हो जाती है इंडियन railway की website में जाकर आप अपनी ticket book कर सकते हैं और यहाँ पर आकर ticket को confirm कराके आप अपनी journey शुरू कर सकते हैं आपको हम inform कर दें ताकि आपको कोई परिशानी ना हो वैसे तो आप साल के 12 मीने इस journey को enjoy कर सकते हैं कभी भी आकर लेकिन जब peak season होता है खास कर मई से लेकर जैनुरी तक तो काफी रश रहता है और खास कर जब Christmas का तोहार हो या New Year हो या दिशैरे की छुटियां होती है या April मैई जून के जो बच्चों की छुटियों के टाइम होती है उस दोरान इस train में आपको आने के लिए काफी struggle करना पड़ सकता है आपको ticket मुश्किल से मिलेगी इसलिए हमने आपको पहले भी बताया कि यदि आप इस journey को enjoy करना चाते है और किसी भी प्रकार की दिक्कत से बचना चाते है तो pre booking करके आएं और फिर आप इस journey को अच्छे से enjoy कर सकते है और इस train की ये भी एक क्विशेश्टा है कि 2008 में युनेसको ने इसको वर्ड हरिटेज साइट में एड की है जिससे की इसकी value और ज़्यादा बढ़ गई है अब ना केवल इंडिया से बलके वी देशों से भी बहुत से प्रेटक इसमें सफर करने आते है और ये है rail motor car अगर आप कालका टु शिम्ला या शिम्ला टु कालका ट्वाइ ट्रेन से आना चाते हैं तो आप इस particular rail motor car में भी आ सकते हैं हलाकि इसमें सिमित लोग ही बैढ सकते हैं लेकिन इसमें व्यू बहुत अच्छा दिखता है क्योंकि इसमें आपको front view भी दिखेगा बड़े बड़े गलासिस लगे होई हैं और साइड वियू भी बहुत अच्छे तरह से दिखेगा और कालका में सुबह 5 बच कर 10 मिनट पर ये चल पड़ती है और सुबह 9 बच कर 50 मिनट पर ये शिमला पहुंच जाती है तो आप चाहे तो इसमें भी अपनी जरनी को एंजुआई कर सकते हैं और जो इसके चार्जीज है वो 320 रुपीज है पर पर सन और बच्चों के लिए ये चार्जीज 160 रुपीज है अब हम आपको एक दो ट्रेन के अंदर भी ले चलते हैं ये काल का शिमला एक्सप्रेस ट्रेन है और जब आप इसमें एंटर करेंगे तो आपको इस प्रिकार का व्यू नजर आएगा सीलिंग में गलासिस लगे हैं बड़े बड़े तो आप बाहर का उपर से द्रिश्य भी देख सकते हैं और दूसरी ये जो ट्रेन है ये है शिवालिक डिलेक्स एक्सप्रेस और जब आप इसमें एंटर करेंगे तो आपको इस प्रिकार का द्रिश्य नजर आएगा इसमें भी उपर गलासिस लगे हैं और विंडो भी काफी बड़ी हैं अगर टाइमिंग की बात करें इस ट्रेन की तो सुबह 5 बज़कर 20 मिनट पर ये कालका से चलती है और 10 बज़े सुबह शिमला पहुँच जाती है या यदि आप शिमला से आते हैं कालका की ओर तो शिमला से ये 3 बज़कर 50 मिनट पर चलती है और 9 बजे रात को काल का पहुँच जाती है यानि कि लगबग 5.5 घंटे का ये सफर रहता है और बीच में ये 9-9 स्टोपेश पे रुकती भी है और इसका जो किराया है वो 510 रुपी है ये है हिमालियन क्वीन इसका जो किराया है 470 रुपीज है अडल्ट्स के लिए और बच्चों के लिए 235 रुपीज है और टाइमिंग जो है इसके चलने की दोपैर को 12 बच कर 10 मिनट पर ये कालका से चलती है और शाम को 5.5 बजे ये शिमला पहुँच जाती है और आप देखी सकते हैं अंदर जो सीटिंग अरेजमेंट है बहुत अच्छा है बहुत सौफ्ट इनके कवर्स हैं और अगर आप इनकी सीट की बैक को एक तरफ करेंगे तो दूसरी तरफ से भी सीट खुल जाएगी तो चाहे तो आप आगे की तरफ भी बैठ सकते हैं पीछे की तरफ से बैठ सकते हैं हर डिबबे के अंदर प्रॉपर वाश्रूम है सारी फैसिलिटी दी हुई है आपको अच्छा लगेगा और जनरली आपको इस प्रकार से आपने किसी ट्रेन में अगर सफर नहीं किया होगा अगर आप पहली दफा कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा तो इस प्रकार से मैंने आपको थोड़ी सी डिटेल दी है इनकी टाइमिंग के बारे में और चलने के बारे में लेकिन अगर आप पूरे अच्छी तरह से कंफर्म करके जानना चाते हैं कि क्या टाइमिंग है और क्या किराया है तो आपको इनकी वेब साइट पर जाकर ही अच्छी तरह से पता चल पाएगा इस रियली वेरी वेरी ब्यूटिफुल एक्सपिरियंस तो ट्रेवल इन इस ट्वाइ ट्रेन क्योंकि जब आप इस ट्वाइ ट्रेन में बैठ कर सफर करेंगे तो आपको जो व्यू नजर आएगा खासकर बीच-बीच में आपको सडग मार्क भी दिखता रहेगा तो आपको बहुत ही अनन्द आने वाला है और एक चीज जो मैं आपको कहना चाहूंगा कि यदि आप इस ट्रेन में सफर करते हैं तो बैटर होगा अगर आप अपने पुरे व्यू का मजा लेना चाहते हैं तो आप राइट साइड में बैठें यदि आप कालका टू शिमला आ रहे हैं तो राइट साइड में बैठें ताकि आपको पूरा व्यू दिखे और यदि आप शिमला से कालका आ रहे हैं तो आप ट्रेन की लेफ्ट साइड में बैठें जिससे कि आप दोनों बार आप व्यू का पूरी अच्छी तरह से मजा ले पाएंगे तो यू कैन सी कितना ब्यूटिफूल और ओपन यहाँ पर आपको व्यू देखने को मिल रहा है और खासकर यदि आपको संसेट भी अगर रस्ते में पढ़ जाए आपका टाइमिंग ऐसा हो तो आपको बहुत ही सुन्दर दिश्य देखने को मिलेगा इस रियली वेरी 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 ब्यूटिफूल एक्सपिरियंस और यह देखिए विहंगम दिश्य है कैसे ट्वाई ट्रेन पहाड के बीच में बनी हुई टनल से बाहर निकल रही है और किस प्रकार यह अंदर एंटर कर रही है तो पूरा जो यह मार्ग है कालका शिमला ट्वाई ट्रेन का 97 किलोमेटर लॉंग है यानि कि 97 किलोमेटर लंबा यह रेल मार्ग है और इस रेल मार्ग में आपको इस प्रकार की जो टनल से 107 है 107 टनल आपको रास्ते में देखने को मिलेंगी और जो सबसे बड़ी जो सुरंग है वो है बडोक की जो जिसमें यदि आप एंटर करेंगे तो तीन मिनट तक आप टनल के अंदर ही चलते रहेंगे तक आप एंटर की जो एंट यू एंटर अपको जो स्कूल लूड़ी जो एंट्रीजित मैंट रहेंगे जब आप शिमला के लिए अपनी जर्णी शुरू करेंगे तो रास्ते में आप कुछ काफी छोटे-छोटे स्टेशन भी देखने को मिलेंगे जो बहुत सुन्दर हैं जैसे की कोटी, बरोग, धरमपूर, शोगी, समर हील, कंडा घाट वेगरा और इस प्रकार के आपको कुल 18 स्टेशन रास्ते में आएंगे जहां पर यदि आप कुछ ठक गए हैं तो कुछ खापी सकते हैं, फूट ले सकते हैं, अनर्जी ड्रिंक ले सकते हैं और अपने आपक कर आप आसपास के नजारों को भी एंजोई कर सकते हैं, इस ट्रेन जरनी के दुरान आपको रास्ते में कई स्टेशन देखने को मिलेंगे, लगबग 18 स्टेशन आएंगे, तो इसलिए आपको कम से कम खाने की चिंता नहीं करनी हैं, आप अपने साथ कुछ लाए हैं, तो अ अची बात है, अदर्वाइस यहां पर भी आपको बहुत सी फैसिलिटीज मिल जाएंगी, यहां पर स्टॉल्स हैं, जहां पर आप एटेबल्स ले सकते हैं, अदर्वाइस यहां पर छोट छोटे रेस्टोरेंट्स भी हैं, होटल्स भी हैं, आप यहां पर आकर भी जो आप का दिल करे वो खा सकते हैं स्नेक्स आपको मिल जाएंगे रेडी फूड मिल जाएगा तो और ट्रेन के अंदर भी आपको खाने की सर्विस मिलती है तो आप उसको भी एंजोई कर सकते हैं कर सकते हैं कर दो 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 कर कर दो कर दो तो ये लीजिए आखिर आप 107 टनल्स को क्रोस करते हुए और 864 ब्रिजिस को क्रोस करते हुए और 919 कर्वस को एंजोई करने के बाद पूरे रस्ते का अनंद लेने के बाद लाइव स्नोफॉल देखने के बाद आप पहुंच जाते हैं यहाँ पर शिमला और यहाँ पर आकर भी आपका मन बहुत परसन होगा क्योंकि शिमला भी एक ऐसा प्लेस है जहां पूरे भारत वर्ष से लोग इस जगा को विजिट करने के लिए आते हैं और शिमला ही वो स्थान है जिसके कारण इस पूरे रेल मार्क का निर्मान किया गया और बिटिश राज में क्योंकि शिमला अंग्रेजों की समर कैपिटल थी वो अपनी गर्मियों की छुटियां यहीं पर आकर बिताते थे तो 18-1908 में इस रेल्वे स्टेशन को बनाया गया था तो इतने लंबे टाइम से इस स्टेशन को अभी तक प्रिजर्व करके रखा गया है अच्छी तना से इसकी देखरे की जा रही है तो आप भी यदि आपको कभी भी मोका मिले तो आप इस जरनी को जरूर एंजोए करें आपको बहुत मजाएगा तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो खतम होता है और हमारी कालकर टू शिमला की जरनी कम्पलीट होती है फिर मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद